Hello guys, welcome back to our channel. आज के वीडियो में हम बात करेंगे nucleus के बारे में। तो nucleus एक बहुत इंपॉर्टेंट सेल ऑर्गेनेली है। ये डिस्क्राइब किया था रॉबर्ट ब्राउन ने पहली बार इन द ईयर 1831। nucleus को अगर समझाने के लिए डिवाइड किया जाए तो इसकी एक आउटर न्यूक्लियर एनवेलप होती है और अंदर होता है न्यूक्लियर मैट्रिक्स। सबसे पहले हम बात करेंगे इस न्यूक्लियर एनवेलप के बारे में। तो ये न्यूक्लियर एनवेलप बनता है दो पैरेलल मेम्ब्रेन से, एक आउटर मेम्ब्रेन एंड एक इनर मेम्ब्रेन। इन दोनों मेम्ब्रेन्स के बीच में स्पेस प्रेजेंट होती है, उसको पेरी न्यूक्लियर स्पेस कहते हैं। अब जो आउटर मेम्ब्रेन होती है that is continuous with the endoplasmic reticulum और इसके ऊपर राइबोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं। आउटर और इनर मेम्ब्रेन कई पॉइंट्स पे फ्यूज़ करती हैं, वहाँ पे माइक्रो स्पेस या पोर्स बन जाते हैं। इस पोर्स के थ्रू हमारा rna एंड प्रोटीन nucleus से साइटोप्लाज्म में जा सकता है एंड साइटोप्लाज्म से वापस nucleus में भी आ सकता है। अब बात करते हैं हमारे न्यूक्लियर मैट्रिक्स के बारे में, जिसको न्यूक्लियोप्लाज्म भी कहते हैं। इसके अंदर प्रेजेंट होता है न्यूक्लियोलस एंड क्रोमेटिन। nucleus के आसपास कोई मेम्ब्रेन नहीं होती एंड यहीं पे हमारी राइबोसोमल rna सिंथेसिस होता है। तो अब तक आप लोगों को nucleus का स्ट्रक्चर समझ आ गया होगा। अब कुछ ऑर्गेनिजम्स में, जैसे बैक्टीरियाज में जो न्यूक्लियर रीजन होता है वो ढंग से बना नहीं होता, उनके पास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती। ऐसे अनडिफाइंड न्यूक्लियर रीजन में सिर्फ न्यूक्लिक एसिड होता है, जिसको हम न्यूक्लियोइड कहते हैं। एंड जिन ऑर्गेनिजम्स में ऐसा देखा जाता है उनको प्रोकैरियोट्स कहते हैं। Pro means primitive and karyotes means nucleus. वहीं दूसरी तरफ जिन सेल्स में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है nucleus के बाहर, उनको यूकैरियोट्स कहते हैं। तो हमारी बॉडी में जितने सेल्स हैं उनके nucleus के आसपास न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, सो we are eukaryotes. इस वीडियो में इतना ही। होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। Thanks for watching.